हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आप सभी का। दोस्तों, आज मैं आपको बताया था कि आठ बजे आज आपकी टेस्ट होगा, तो आज आपका टेस्ट होगा आठ बजे। तो सारे लोग जल्दी जल्दी सब सेशन को जल्दी जल्दी सबके पास शेयर करिए, ये सभी लोग टेस्ट दे सकें। और आप सभी को आज होली की बहुत बड़ी बहुत बहुत शुभकामनाएँ। आप लोग खुश रहिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, अच्छे से पढ़िए। तो जल्दी जल्दी सब लोग सेशन को शेयर करिए और जैसे सभी लोग टेस्ट को दे पाएँ। और मैं सारा आप लोग क्वेश्चन दे रहा हूँ, आपको यहाँ पर टेस्ट करना है। आप इसको मॉडल पेपर भी समझ सकते हैं, तो आप यहाँ पर इसको मॉडल पेपर की तरह भी दे सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर आप इसको चाहे टेस्ट समझिए, चाहे आप इसको मॉडल पेपर समझिए, बिल्कुल जो है जो बोर्ड में आने वाला है वही एक्सपेक्टेड क्वेश्चन आपको यहाँ पर दिया गया है। तो सारा का सारा आप लोग अच्छे से इसको टेस्ट दीजिए, ठीक है। जल्दी सेशन को सबके पास शेयर करें, जल्दी से सबके पास शेयर करिए आप लोग सेशन को, जल्दी सबके पास शेयर करिए आप लोग सेशन को जल्दी शेयर करें, सबके पास शेयर करिए जल्दी सेशन को, ठीक है। चलिए मैं शुरू करता हूँ आपका, ठीक है। चलिए मैं आपको शुरू करता हूँ सबसे पहले। तो आपका यहाँ पर देखिए पहला, आपका यहाँ पर पहला दिया हुआ क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन आपका यहाँ पर बहुविकल्पी है कि दो सौ अट्ठानवे केल्विन पर अर्ध अपक्रियाओं के मानक अपचयन विभव हैं। पहला है Z N double plus plus two electron Z N, इसके लिए minus zero point seven six two, C R triple plus plus three electron, C R equal to C R इसके लिए minus zero point seven four zero, two H plus plus two electron equal to H two gas, इसके लिए माइनस जीरो पॉइंट जीरो जीरो। और चौथा है F E triple plus plus electron equal to F E double plus aqueous, इसके लिए plus zero point seven seven zero. तो आपको इसमें से बताना है किसके लिए मानक अपचयन विभव ए है। तो आपको इसमें बताना है कि प्रबल अपचायक कौन होगा, ठीक है। आपको इसमें बताना क्या है कि कौन प्रबल अपचायक है, प्रबल अपचायक है, ठीक है। आपको यहाँ पर बताना है कि प्रबल अपचायक कौन है। चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। चलिए आपको यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पर आपका नेक्स्ट क्वेश्चन आ चुका है, यहाँ पर आपका नेक्स्ट क्वेश्चन आ चुका है, ठीक है। सॉरी क्वेश्चन क्वेश्चन फिर से रिपीट हो गया था। चलिए आपका नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे है, कोलाइडों को शुद्ध करने की विधि है। पहला है पेप्टीकरण, दूसरा है स्कंदन, तीसरा है अपोहन और चौथा है ब्रीडिंग आर्क विधि। तो इसमें आपको बताना है कोलाइडों को शुद्ध करने की कौन सी विधि है। इसके साथ ही एक क्वेश्चन और आपका यहाँ पर है, प्रथम कोट की अपक्रिया के नाइन्टी परसेंट पूर्ण होने में लगा समय लगभग होता है। पहला ऑप्शन है अर्धायु का दो दशमलव दो गुना, दूसरा है अर्धायु का तीन दशमलव तीन गुना, तीसरा है अर्धायु का एक दशमलव एक गुना और चौथा है अर्धायु का चार दशमलव चार गुना। तो दोनों क्वेश्चन बहुविकल्पी आप लोग करना है। तो आपको आपकी परीक्षा में आपकी बार बीस नंबर के जो होंगे बहुविकल्पी क्वेश्चन आएंगे, तो ये बहुत सारा इंपॉर्टेंट, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है बहुविकल्पी क्वेश्चन।
तो आप लोग फोकस करिए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन मैं आपको देता हूँ। आपको अब यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, ठीक है, मैं आपको जूम करके दिखा रहा हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है यहाँ पे, निम्न में से कौन सी एमीन नाइट्रस अम्ल के साथ क्रिया करके एन टू मुक्त नहीं करती है? पहला है ट्राईमिथिलीन, दूसरा है एथिल एमीन, तीसरा है एस ब्यूटिल एमीन और चौथा है टी ब्यूटिल एमीन, ठीक है। चलिए और आपके यहाँ पर और अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन स्कर्वी रोग के लिए उत्तरदायी है? पहला है ए, दूसरा सी, तीसरा के और चौथा डी। आपको इसमें बताना कौन सा विटामिन क्या होता है स्कर्वी के लिए उत्तरदायी होता है। तो इन सबको आप लोग क्वेश्चन को लिख लीजिए और अपना अच्छे से इसको लिखिएगा पेपर पेन पे और अच्छे से तैयारी करिए इसको। आप चलो मॉडल पेपर समझिए तो आप टेस्ट समझिए, ठीक है। चलिए आपका नेक्स्ट क्वेश्चन अब आता है यहाँ पर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर है कि बायर बेयर अभिकर्मक का उपयोग किया जाता है। पहला ऑक्सीकरण के लिए, दूसरा द्विबंध की जांच के लिए, तीसरा है ग्लूकोज की जांच के लिए, चौथा है अपचयन के लिए, ठीक है। चलिए अब आपका नेक्स्ट क्वेश्चन आता है यहाँ पर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आ रहा है, प्रथम कोट की अभिक्रिया में अर्धभाग के पूर्ण होने में लगा समय पहला उसकी प्रारंभिक सांद्रता पर निर्भर करता है, दूसरा है उसकी प्रारंभिक सांद्रता के व्युत्क्रमानुपाती होता है, तीसरा है उसकी प्रारंभिक सांद्रता पर निर्भर नहीं करता, चौथा है उसकी प्रारंभिक सांद्रता के वर्गमूल पर निर्भर करता है। कौन सा इसमें ऑप्शन सही होगा, आप लोग ऑप्शन इसमें लगाइए। तो मैं एक बार फिर कहता हूँ, आप लोग जल्दी से जल्दी सबके पास शेयर करिए, जितने भी लोग हैं सबके पास शेयर करिए, जल्दी से सबके पास शेयर करिए और आप लोग लाइक भी करिए, इस सेशन को लाइक करके जाइए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं। चलिए अब आपको नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, आपका नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, निम्न, फिर निम्नलिखित में से कौन सा अयस्क नहीं है? पहला है आयरन पायराइट, दूसरा है हॉर्न सिल्वर, तीसरा है मैलेकाइट और चौथा है पिग आयरन। दूसरा क्वेश्चन आपका यहाँ पर है, लैंथेनाइड संकुचन के कारण पश्च लैंथेनाइडों में, पश्च लैंथेनाइड कहने का मतलब होता है जो पीछे के एलिमेंट होते हैं, जैसे स्कैंडियम, टाइटेनियम, रोडियम, क्रोमियम। तो स्कैंडियम के बाद मतलब पीछे के जितने भी बाद में आते हैं तत्व आते हैं उनमें क्या होता है? पहला आयनन ऊर्जा अधिक हो जाती है, दूसरा घनत्व उच्च हो जाता है, तीसरा आयनिक त्रिज्या कम हो जाती है, चौथा ये सभी, ठीक है। वो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे आता है, ग्लूकोज को एथिल अल्कोहल में परिवर्तित करने के लिए प्रयुक्त एंजाइम है। पहला ऑप्शन है इन्वर्टेज, दूसरा है जाइमेज, तीसरा है डायस्टेज, चौथा है ये सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एस्टिक अम्ल के हाइड्रोजोइक अम्ल के साथ सांद्र एच टू एस ओ फोर की उपस्थिति में जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पर अभिक्रिया कराने पर क्या बनता है? पहला है मेथेन, दूसरा है मेथिल एमीन, तीसरा मेथिल साइनाइड और चौथा है एथिल एमीन। तो बताइए आप लोग। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है, हम लोग क्वेश्चन को, वीडियो को रोक रोक कर क्वेश्चन को लिख लीजिए और इसके बाद आप, आप अपना आंसर लिखिएगा, ठीक है। इसके बाद आपका आता है प्रथम कोट की अभिक्रिया के वेग नियतांक का मात्रक क्या होता है? पहला है mole litre inverse second inverse, दूसरा है litre mole litre mole inverse second inverse, तीसरा है सेकंड इनवर्स, चौथा है मोल लीटर इनवर्स, ठीक। तो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, अच्छे चालकत्व विलयन वाले पदार्थ हैं दुर्बल विद्युत अपघट, दूसरा है प्रबल विद्युत अपघट, तीसरा है विद्युत अपघट, चौथा है उत्प्रेरक, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन आपका आता है, जब क्लोरोफार्म सांद्र एच एन ओ थ्री मतलब नाइट्रिक अम्ल से अभिक्रिया करता है तो निम्न में से क्या बनता है? C H C L three N O two, दूसरा है C N O two C L three, तीसरा है C C L three H N O three, चौथा है C C H C L two N O two, ठीक है। चलिए अब आपका नेक्स्ट क्वेश्चन अब यहाँ पर आता है, सांद्र एच टू एस ओ फोर की उपस्थिति में फिनाल को थैलिक एनहाइड्राइड के साथ गर्म करने पर क्या बनता है? पहला ऑप्शन है थैलिक अम्ल, दूसरा है फिनोन, तीसरा है क्विनोन और चौथा है फिनाल थैलिन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्रेफाइट होता है आयनिक ठोस, धात्विक ठोस, असंयोजी ठोस और आणविक ठोस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ज्वरनाशी होता है पेनिसिलिन, दूसरा है टेट्रासाइक्लिन, तीसरा है सल्फाडाइजिन, चौथा है नोवलजीन, ठीक है। वो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन अब यहाँ पर, अब आपका बहुविकल्पी क्वेश्चन समाप्त हो गया। अब आपको लिखना है रिटर्न वाला क्वेश्चन आता है जो कि पंद-, जो कि पचास नंबर का होगा, ठीक है। तो चलिए अब आपका रिटर्न वाला शुरू होता है जो कि पचास नंबर का आएगा। तो इसमें आपका पहला क्वेश्चन है, ठोस कठोर क्यों होते हैं, ठीक है। आप लोग क्वेश्चन को लिखते जाइए, आप अपना अच्छे से, अ, पेपर पेन पे लिखिएगा और अच्छे से तैयारी करिएगा, ठीक है, इसको याद करिएगा। चलिए अब आपका नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, समपरासारी विलयन किसे कहते हैं, ठीक है, समपरासारी विलयन किसे कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, अ, विलयन में सी यू प्लस मतलब कॉपर प्लस रंगहीन तथा सी यू डबल प्लस रंगीन होता है क्यों? तो, तो मैं इसको बहुत अच्छे से पढ़ाया था आप लोग को, तो आप लोग अच्छे से दीजिएगा, ठीक है। चलिए अब आपका नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, मेथिल अल्कोहल और एथिल अल्कोहल में विभेद कैसे करेंगे, ठीक है। चलिए अब आपका नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, धात्विक चालक और विद्युत अपघटनी चालक क्या होते हैं, या आप यूँ कह सकते हैं, इसको क्वेश्चन ऐसे पूछा है कि धात्विक चालक और विद्युत अपघटनी चालक में क्या अंतर होता है, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है यहाँ पर, नेक्स्ट क्वेश्चन है, हेस का नियम क्या है, इसके अनुप्रयोग लिखिए, ठीक है। तो मैं आपको फिर बता दूं, आप लोग क्वेश्चन को नोट करते रहिएगा, आपका मॉडल पेपर भी है, टेस्ट भी है एक प्रकार सा, तो आप लोग इसको क्वेश्चन को नोट करते रहिए, वीडियो को रोक रोक कर आप क्वेश्चन को नोट करते रहिए, जिससे यहाँ पर क्या हो कि आपको जिससे यहाँ पे क्या हो आपको कि यहाँ पे आप अच्छे से आपको क्वेश्चन तैयार हो सके और अच्छे से आप बोर्ड में लिख पाएँ, ठीक है। तो जल्दी से सबके पास एक बार शेयर भी करिए। चलिए आपका दूसरा क्वेश्चन है, 0.29 ग्राम कार्बनिक यौगिक को 5.8 ग्राम बेंजीन में घोलने पर हिमांक में 1.5 डिग्री सेल्सियस की कमी पाई गई, यौगिक का अणुभार ज्ञात कीजिए, ठीक है। सॉरी यहाँ पर थोड़ा सा एक मिस्टेक हो गया है, मैं आपको यहाँ पर बताता हूँ। यहाँ पे आपको इसके लिए के एफ का मान दिया है, यहाँ पर इसके लिए बेंजीन के लिए जो के एफ का मान दिया है, यहाँ पे आप लोग लिखिएगा, के एफ का जो मान दिया है वह दिया है पाँच डिग्री सेल्सियस, ठीक है। के एफ का जो मान यहाँ पर दिया है आप लोग इसको लिख लीजिएगा, यहाँ पर के एफ का मान दिया है पाँच डिग्री सेल्सियस, ठीक है। चलिए अब आपका यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, सिद्ध कीजिए कि प्रथम कोट की अभिक्रिया को तीन बटे चार पूर्ण करने में लगा समय अर्ध अभिक्रिया को पूर्ण करने में लगे समय का दोगुना होता है। दोस्तों ये क्वेश्चन बहुत ही सरल है, थोड़ा सा आप लोग दिमाग लगाइएगा बस। क्वेश्चन है प्रथम कोट की अभिक्रिया है, यहाँ पर अर्धाई वाला आपको यहाँ पर फार्मूला लगाना है, ठीक है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन आता है फिर, चालकता सेल क्या है, चालकता सेल क्या होता है, ठीक है। अच्छा मैं जो भी आपको क्वेश्चन दिया हूँ इसके बारे में आप जितना भी जानते हैं सारा कुछ आप लिखिएगा, जितना भी जानते हैं इसके बारे में सारा पढ़िएगा, सारा लिखिएगा, ठीक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है लिगेंड क्या है, विस्तृत जानकारी दीजिए। जैसे यहाँ पर लिगेंड दिया गया है तो आप लिगेंड के बारे में पढ़िए, लिगेंड कितने प्रकार के होते हैं, लिगेंड कैसा बॉन्ड बनाता है, कौन सा लिगेंड कैसा होता है, इसका स्ट्रक्चर कैसे होता है, ठीक है, ये सब आप पढ़िए। इसके बाद भी आपका एक टेस्ट अभी और होगा, तो आप लोग पहले इसको अच्छे से पढ़िए, फिर इसके बाद आपका अच्छे से और एक बार टेस्ट होगा, ठीक है। चलिए आपका नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे आता है, समन्वय संख्या किसे कहते हैं, समन्वय संख्या किसे कहते हैं। और नेक्स्ट क्वेश्चन है ल्यूकास परीक्षण क्या होता है। और नेक्स्ट क्वेश्चन आपका एस्टरीकरण क्या होता है। तो आपका यहाँ पर पहला है समन्वय संख्या किसे कहते हैं, दूसरा है ल्यूकास परीक्षण, तीसरा है एस्टरीकरण क्या होता है, ठीक है। अगर आपको कोई दिक्कत होती है आप लोग हमके हम हमें कमेंट में बता सकते हैं हमको, ठीक है। चलिए यहाँ पे आपका नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, ठोस कठोर क्यों होती हैं। सॉरी ये तो क्वेश्चन रिपीट हो गया फिर से, ठीक है, क्वेश्चन रिपीट हो गया यहाँ पर, ठीक है। अब यहाँ से आपका क्वेश्चन आता है, यहाँ से आपका क्वेश्चन आता है लैंथेनाइट संकुचन क्या है। पहला आपका क्वेश्चन है यहाँ पर लैंथेनाइट संकुचन क्या है, पहला क्वेश्चन। दूसरा है अपोहन क्या है, समझाइए। अपोहन को इंग्लिश में डायलिसिस भी कहा जाता है, डायलिसिस भी कहा जाता है। तो डायलिसिस जो होती है, जो किडनी के मरीज होती है उन, उनको यहाँ पर कराई जाती है। तो यहाँ पर आपको बताना है अपोहन डायलिसिस क्या होती है। थर्ड क्वेश्चन आपका यहाँ पर इलेक्ट्रोड विभव क्या होता है और मानक इलेक्ट्रोड विभव क्या होता है, मतलब ई और ई नाट दोनों आपको यहाँ पर बतानी है, ठीक है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पे है, आ, किसी विलयन का घनत्व एक दशमलव जीरो नौ चार है तथा उस विलयन में एच टू एस ओ फोर के बीस परसेंट भार है, मोलरता ज्ञात कीजिए। ठीक है, यहाँ पर आपको घनत्व दिया है और उस विलयन में एच टू एस ओ फोर का कितना परसेंट भार है, बीस परसेंट भार है, इसकी आपको मोलरता ज्ञात करनी है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, शुष्क सेल क्या होता है। ठीक है, और इसके बाद आपको यहाँ पर क्वेश्चन है, फिनॉल अम्लीय होते हैं क्यों। ठीक, चलिए अगर आपको कोई भी दिक्कत होती है, कोई फार्मूला नहीं आता है तो आप लोग बेहिचक हम हमें कमेंट कर सकते हैं, आ, मैं आपको सारा क्वेश्चन बता दूंगा। ठीक है, चलिए आपको अब यहाँ पर आता है, एमीन क्या है, विस्तृत जानकारी दीजिए। और इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, फास्फीन क्या है। और फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, कार्बोहाइड्रेट क्या है, कार्बोहाइड्रेट क्या है, इसके बारे में विस्तृत जानकारी दीजिए। तो कार्बोहाइड्रेट आपको पढ़ना है, इसका फार्मूला क्या होता है, नॉर्मल फार्मूला क्या होता है, इसका आ, कितने भागों में बांटा गया है, इसका काइंड क्या मतलब टाइप क्या है, कितने टाइप का होता है कार्बोहाइड्रेट, और इसका एग्जाम्पल भी दो चार आपको यहाँ पर देना है। ठीक है, अगर आपको कुछ नहीं आता आप हमें कमेंट करके यहाँ पर पूछ सकते हैं। ठीक है, चलिए अब यहाँ पर आपका नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, न्यूक्लिक अम्ल के बारे में लिखिए। ठीक है, आपको यहाँ पर न्यूक्लिक अम्ल के बारे में लिखना है कि न्यूक्लिक अम्ल होता क्या है, कितने टाइप का होता है, इसके बारे में आप जितना जानते हैं सारा कुछ आपको पढ़ना है। अब यहाँ पर है हैबर विधि से अमोनिया का निर्माण, तो इसका यहाँ पर आपको फिगर भी देना है और प्लस इसका समीकरण मतलब इक्वेशन जो होता है, जो रासायनिक समीकरण है, जो इसका रिएक्शन है वो भी देना है आपको। ठीक है, फिगर और रिएक्शन दोनों देना है और इसका आपको याद भी करना है जो इसका थियरी होता है। और इसके बाद यहाँ पर है सी यू प्लस प्रतिचुंबकीय है या अनुचुंबकीय कारण सहित बताइए। तो यहाँ पर आपको बताना है सी यू प्लस प्रतिचुंबकीय होता है कि अनुचुंबकीय होता है, आपको यहाँ पर उसका कारण भी बताना है, अगर वह प्रतिचुंबकीय है तो क्यों है, अगर अनुचुंबकीय है तो क्यों है। चलिए आपका नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, एमिनो अम्ल क्या है। एमिनो अम्ल के बारे में आपको यहाँ पर पूरा डिटेल से बताना है कि एमिनो अम्ल क्या होते हैं, क्या इसका टाइप होता है, इसका एग्जाम्पल भी आपको यहाँ पर बताना है। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपको यहाँ पर एमाइड क्या होते हैं, विस्तृत वर्णन कीजिए। तो एमाइड के बारे में आपको बताना, मैं आपको बता दूँ, थोड़ा सा हिंट दे दूँ, एमाइड का फार्मूला होता है R C O N H two. ठीक, चलिए अब आपका बस इतना ही क्वेश्चन था। तो यहाँ पर thanks thanks to all test देने के लिए। तो प्लीज़ इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें जिससे सभी स्टूडेंट्स के पास पहुंच सके और ये सब अपना तैयारी अच्छे से कर सके। मैं आपको बता दूं कि रोज़ रात आठ बजे, रोज़ रात रोज़ रात आठ बजे आपकी यहाँ पर तैयारी कराई जाती है। तो आप लोग यहाँ पर आ सकते हैं। चैनल को ज़्यादा सब्सक्राइब करें चैनल को सब्सक्राइब करें आप लोग, ठीक है। आपका बिल्कुल फ्री क्या होता है यहाँ पर तैयारी कराई जा रही है, कोई भी पैसा आपका नहीं लग रहा है, सब कुछ बिल्कुल फ्री है। तो ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर करें जिससे सभी के पास पहुँचे और आ, सभी लोगों को, सभी लोग इसका फ़ायदा ले सकें। तो आप लोग अच्छे से दीजिए टेस्ट और उसके बाद सारा आंसर आप लोग हमें कमेंट में बताइएगा। आंसर आप लोग क्या करेंगे हमें कमेंट में बताएंगे, ठीक है। अगर आपको कुछ नहीं आता है तो आप हमसे पूछ भी सकते हैं, बेहिचक आप पूछ सकते हैं। तो थैंक्स टू ऑल। तो मिलते हैं कल आठ बजे, आप लोग ज़रूर आइएगा, ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में आइए जिससे आपको अच्छी तैयारी हो सके और आप बोर्ड में अच्छा सा अंक पा सकें। धन्यवाद।